अपने कारियाले में काम करने वाली महिला की अशलील तस्वीरे खीच कर उसे ब्लैक मेल कर संभोग करने वाले एक प्रॉपरटी डीलर को राम नगर पुलिस ने गिरफतार किया कोड में पेश करने के बाद उसे चार दिन की पुलिस हिरासत मिली चंदरपूर के नगिना बाग में एक प्रॉपरटी डीलर की यहां लंबे समय से काम करने वाली एक महिला ने डीलर के खिलाफ शिकायत दर्श कराई थी कि प्रॉपरटी डीलर ने पहले उसे फसाया और उसके बाद एक दिन कोल रिंक में नशिरी दवा मिला कर उसे बेहोश कर दिया और अश्लील तस्वीरे निकाल ले इसके बाद वह यह तस्वीरे दिखा कर उसे ब्लैक मिल कर रहा था इस दोरान उसने कई बार उसके साथ सम्भूक किया उसका घर भी अपने नाम कर लिया रामनगर पुरिस ने महिला की शिकायत पर मामला दर्श कर आरोपी प्रॉपरटी डेलर को शेनिवार की रात गिरफतार किया कल रामनगर थाने में एक पिडित महिला ने कम्प्रेन दिया कि एक रफिक पतान नाम का आदमी जो प्रॉपरटी डेलिंग का काम करता है उसके यह वह 2007 से 2011 तक लिकापडी का काम कर रही थी उसी जबरान उसमें उसके आखेलेपन का फायदा लेकर उसके साथ जबरन संभोग किया एक बार उसने कोल्डरिंग में कुछ नचिली दवा डालके उसके साथ जबरन संभोग करके उसके नगणब फोटन निकाले और उसके बाद उसमें 2012 में एक जगा ली थी, उसके पर उसमें घर बाना, बाद में 2013 में उसकी शादी हुई, शादी के बाद वो अपने पती के साथ पुना में गई, उसी दोरान अरोपी ने उसके जाली काज़ास बना के उसका जो घर है, वो घर अपने नाम पे करवा लिया अब घर पे अपना कप्जावाद आमा लिया। जबी अपरीद महिला गोना से वापस आ गई तो अपने धर चली गई तो वहाँ से आरोपी ने उसको भगा दिया। तो फिर अपने पास पुलिस थाने में कंप्रेंट दिने आ गई तो ये बात सामने आ गई। इसके कंप्रेंट के हिसाब से ये फायर दर्ज किया है और आरोपी को और रिस्ट किया है। आरोपी कहा पैसर। आरोपी पठा रफिक पठा ये नगिनावाग कराने वाला है।